एडिशन हुए हैं भाई 2024 वाले कॉस्ट कटिंग तो इस बार ना इन्होंने सोचा कि हम hello everyone welcome back to another video I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी जिंदगी में। आज आपके सामने खड़ा है भाई ऑल न्यू फॉक्सवैगन 2024 का टॉप वेरिएंट, यानी कि टॉप लाइन। इससे ऊपर ना केवल वर्टस जीटी आती है जिसमें आपको मिल जाता है 1.5 इंजन, बट इसमें आपको मिलता है 1.0 इंजन, यानी कि ट्रिपल नाइन सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन मिल जाता है। ये देख लो भाई, टीएसआई की बैजिंग है, कोई जीटी की बैजिंग नहीं है। ये 1.0 का टॉप वेरिएंट है, मैनुअल में है, ऑटोमेटिक भी आता है, यानी कि सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर का भी ऑप्शन मिल जाता है, but manual is manual. And engine specification की बात करें ना, ट्रिपल नाइन सीसी का पेट्रोल इंजन मिलता है जो आपको प्रोवाइड करता है अराउंड 114 बीएचपी। बढ़िया इंजन है, भागता अच्छा है, पोटेंशियल भाई इंजन का अच्छा है, बट जो 1.5 है वो तो वन ऑफ द बेस्ट है इन सेगमेंट, बट उसकी कॉस्टिंग भाई ज्यादा चल जाती है। एंड जो ये वाली कार है ना, हमारे इधर 17 लैक्स तक की पड़ जाती है ऑन रोड। महंगी तो है, बट जो जीटी है भाई वो तो बस मतलब कि 23-24 लाख की पड़ जाती है, इंजन के पैसे हैं भाई। बट पर्सनली मुझे ऐसा लगता है वीडब्ल्यू को अगर ये सेगमेंट किल करना है ना सेडान वाला, तो कम से कम इन्हें अपनी जीटी लाइन में ना 360 कैमरा, एडास लेवल 2 जैसे ना, मतलब जो एक गिमकी गिमकी फीचर्स होते हैं ना, दे देने चाहिए, क्योंकि यार जो इनकी कॉम्पिटिशन में वरना आ रही है ना उसमें ज्यादा फीचर्स हैं, तो जीटी लाइन और टॉप लाइन में फीचर्स का तो कोई डिफरेंस ऐसा है नहीं, तो कम से कम अगर ये थोड़ा बहुत डिफरेंस ही कर देना तो कहीं ना कहीं ना वो तेईस चौबीस लाख रुपए ना वर्थ लगते हैं। अभी तो जैसे मैंने आपको बताया केवल इंजन के ही पैसे लगते हैं जीटी में तो, क्योंकि फीचर्स टॉप लाइन और जीटी लाइन में सेम है। बट ये सब चीजें छोड़ते हैं भाई, इस कार की बात करें ना, मतलब एट प्रेजेंट वरना पुराने वाली मतलब कि 2022 तक जो आती थी, और अब ये लुक्स में ना अनबीटेबल है एट प्रेजेंट की वरना की तो लुक्स आपको पता ही है। बट यार मेरे अकॉर्डिंग ना लुक्स बड़ी सब्जेक्टिव होती है, बट कहीं ना कहीं ये देखो मेरे पर्सनल ओपिनियन है, मुझे इस कार के लुक्स एट प्रेजेंट बहुत ही बढ़िया लगते हैं, खासकर जो यूथ को टारगेट करती है ना कार। और आपको पता ही है जहाँ पे जर्मन कार्स आ जाए वहाँ पे एक अलग ही फैन बेस होता है, मतलब कि एक कल्ट फैन बेस होता है। और फॉक्सवैगन तो जानी भी भाई अपनी ट्यूनिंग पोटेंशियल्स वगैरह के लिए जाती है, मतलब कि जो इनमें मॉडिफिकेशन हो सकती है वो नेक्स्ट लेवल होती है। बट यस, फ्रंट लुक की बात करें ना, इधर आपको वीडब्ल्यू का लोगो मिल जाता है, ऐसी कुछ है इसकी ग्रिल, बहुत ही स्लीक ग्रिल है, क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिल जाता है। एंड हेडलाइट यूनिट की बात करें, एलईडी आपको हेडलाइट मिलती है, इधर आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, एलईडी डीआरएल्स आपको मिल जाती हैं, बट जो फॉग लाइट है वो आपकी अनफॉर्चुनेटली हेलोजन रहती है। बाकी बम्पर पे आप देख सकते हैं ग्लॉस ब्लैक का बढ़िया ट्रीटमेंट है, इधर अगेन आपको क्रोम ट्रीटमेंट मिल जाता है। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें, अराउंड 179 mm की ना ग्राउंड क्लियरेंस है, best in segment ground clearance है। जीप कंपास के लगभग ना इसकी ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाती है, और ऐसे ऐसे एरियाज में ना आप इसे इजीली चला सकते हैं। मेरी वरना की 165 mm है, मैं उसे लेह लद्दाख लेके जा रखा हूँ, तो वही बातें आ जाती हैं। ग्राउंड क्लियरेंस तो जैसे एक मैटर ऑफ फैक्ट है, बंदे पे डिपेंड करता है वो अपनी कार कहाँ का ले जा सकते हैं। लगाने वाले तो नीचे भाई थार भी लगा देते हैं, बट ठीक है साइड में आ जाते हैं। टायर साइज की बात करें ना, इसमें आपको मिल जाता है two zero five fifty five R sixteen tyre size. Alloy wheels का डिजाइन बढ़िया लग रहा है। जीटी लाइन में ना ऑल ब्लैक आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, बट इसमें आपको डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलते हैं। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है, रियर में कोई डिस्क ब्रेक आपको नहीं मिलेगी, जीटी लाइन में भी नहीं मिलती, मतलब कि परफॉर्मेंस कार है जीटी लाइन तो, बट स्टिल उसमें भी भाई डिस्क ब्रेक नहीं देते हैं। बाकी डोर हैंडल्स की बात करें, क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिल जाता है, रिक्वेस्ट सेंसर आपको दोनों साइड मिल जाएगा, क्रोम आपको इधर भी मिल जाएगा। एंड ऐसे कुछ है इसके ओआरवीएम्स, इंडिकेटर आपको इधर मिल जाएंगे, ऊपर आपको सनरूफ मिल जाएगी, शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। एंड रियर लुक की बात करें ना भाई, जो रियर से भी कार लगती है ना यार, मतलब ये कार ना कहीं से देख लो, एक ना पोलो आती थी भाई, वो ना अभी तक इतनी बढ़िया कार लगती है ना रोड पे जब चलती है। इसका भी ना यही हाल होएगा आने वाले दस साल तक ना, जो इसकी लुक्स है वो अनबीटेबल ही रहने वाली है, क्योंकि ना ज्यादा फ्यूचरिस्टिक सी है नहीं, मतलब कि सबके ना दिल पे छा सी जाती है कार। और एट प्रेजेंट अगर मुझे कोई सेडान लेनी हो इस प्राइस रेंज में तो मैं वर्टस भी जाऊंगा। एक तो वरना जो इन्होंने डिसकंटिन्यू करी है ना पुराने वाली, वो बस क्या ही बताऊं, सारा मूड ऑफ हो जाता है उसे सोच के। बट ठीक है, ये सब चीजें छोड़ते हैं। इधर आपको डिफोगर मिल जाता है, सेडान है, रियर वाइपर नहीं मिलेगा। ये है भाई हाई माउंट स्टॉप लैम्प। बाकी इधर आपको VW का लोगो मिल जाएगा, वर्टस की बैजिंग मिल जाएगी। एंड टेल लाइट की बात करें ना, एलईडी ट्रीटमेंट आपको टेल लाइट पे भी मिलता है, इंडिकेटर भी आपको एलईडी ही मिलते हैं। एंड एक खास बात बताता हूँ, इसमें जो रिवर्स लाइट है ना वो भी एलईडी है। अक्सर आपको पता है हेलोजन मिलती है। नीचे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, क्रोम ट्रीटमेंट अगेन आपको मिल जाता है। एक दो तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलते हैं, चार नहीं मिलेंगे। एंड जो कैमरा क्वालिटी है, अभी मैं अंदर जाऊंगा भाई, इतनी रद्दी कैमरा क्वालिटी, मतलब पूरी कार में जो सबसे फुद्दू चीज मुझे लगी ना भाई, वो कैमरा क्वालिटी लगी। बहुत ही बेकार है, ये तो इंप्रूव होनी चाहिए। बाकी यस, ये देखो टेल गेट कैसे ओपन हो चुका है। 521 लीटर्स की ना इसकी बूट स्पेस है। बूट लाइट आपको मिल जाती है ऊपर, अच्छी खासी भाई बूट स्पेस है, वरना की वैसे थोड़ी ज्यादा है, बट हाँ स्पेयर व्हील आपको मिल जाता है, जिसका साइज है वन नाइनटी फाइव फिफ्टी, मतलब कि पंद्रह इंच का ना स्पेयर व्हील मिल जाता है। और ये टॉप वेरिएंट है, इसलिए आपको सबवूफर भी मिल जाता है। जो बीच में पड़ा है ना ये सबवूफर है। ये एडिशन हुए हैं भाई दो हज़ार चौबीस वाले वेरिएंट में, वैसे दो हज़ार तेईस के एंड में ही आ गई थी एडिशन तो। बट हाँ टेल गेट को ना हम कर देते हैं बंद। और हाँ भाई ये देखो पार्किंग लाइट भी ना इसमें आपको एलईडी ही मिलती है। एंड की की बात करें ना, ऐसी कुछ है इसकी की, बेसिक सी की है, फ्लिप की है, लॉक अनलॉक, इसे प्रेस करूंगा टेल गेट ओपन हो जाएगा। और हाँ एक और चीज यार, जो टेल लाइट में स्मोक ट्रीटमेंट है ना वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त लगता है। एंड यस, इधर से आप इसमें डालेंगे पेट्रोल, कोई डीजल ऑप्शन नहीं है। फिफ्टी लीटर्स की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। सो यस, बाहर से ओवरऑल कार आपकी कुछ ऐसी है। अब हम चलते हैं कार के अंदर, अंदर से देखते हैं क्या क्या चीजें ये हमें प्रोवाइड करती है। रिक्वेस्ट सेंसर जैसे मैंने आपको बताया दोनों साइड मिल जाता है। डोर ट्रिम की बात करें, वैसे इंटीरियर की बात करें ना, ड्यूल टोन इसमें आपको इंटीरियर मिल जाता है। एंड डोर ट्रिम की बात करें, ओवरव्यू आप इधर से एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं। पावर विंडोज के कंट्रोल, इधर lock unlock, one touch up one touch down केवल इसमें है। एंड इधर आपको बोतल होल्डर मिल जाती है, कुछ स्पेस मिल जाते हैं, इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल आपको सीट्स मिल जाती है। और जो सबसे बढ़िया बात है ना भाई कि दोनों साइड आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल सीट्स मिल जाती है, मतलब कि कॉस्ट कटिंग तो इस बार ना इन्होंने सोचा कि हम करेंगे ही नहीं। ये देख लो भाई, इधर भी आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल सीट्स मिल जाती है, जो कि बहुत ही बढ़िया चीज है। पीछे तो ऑब्वियस बात है भाई कुछ नहीं होती एडजस्ट वगैरह, पीछे वाली की हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल हम चलते हैं कार के अंदर। एंड जो इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल सीट्स है ना, इससे ना कार को जो एक वो होता है ना लग्जरी वाला टच, वो मिल चुका है भाई जिस प्राइस रेंज पे आ रही है। बाकी इंटीरियर की बात करने से पहले एक बार हम कर देते हैं कार को स्टार्ट। ये देख लो भाई मैनुअल कार है, स्टार्ट हो चुकी है। 1.0 है, जब आप रेव करेंगे ना तब आपको रिफाइनमेंट में थोड़ी बहुत कमी लग सकती है एज कंपेयर टू 1.5। 1.5 में अगेन बोलूंगा भाई बेस्ट इंजन है। अगर आप 1.0 ले रहे हैं, थोड़े से पैसे और खर्च लो भाई अगर आपका बजट अलाउ करता है, बट 1.5 पे चले जाना। बट एनीवे ये सब चीजें छोड़ते हैं। इधर आपको मिल जाती है भाई हेडलाइट कंट्रोल, ऑटोमेटिक हेडलाइट का ऑप्शन मिल जाता है। इधर से आप अपनी बीम एडजस्ट कर सकते हैं। इधर आपको मिल जाता है वाइपर कंट्रोल, इधर आपको मिल जाते हैं indicator control. And steering wheel adjustment की बात करें, टिल्ट है, टेलीस्कोपिक भी है जो कि बढ़िया बात है। लेदराइज स्टीयरिंग व्हील आपको मिल जाता है, VW का इधर लोगो। इधर आपको मिल जाता है क्रूज कंट्रोल, वॉल्यूम के कंट्रोल, इधर से आप अपनी MID कंट्रोल करेंगे।
बट हाँ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख लो भाई हंड्रेड परसेंट डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। अलग अलग व्यूज भी आपको मिल जाते हैं, इधर से वही आप सब कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। बढ़िया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, कोई दिक्कत वाली बातचीत है नहीं। एंड इंटीरियर की ओवरऑल मैं बात करूँ ना, देखो स्टाइलिंग एलिमेंट्स ना कार में अच्छे खासे हैं, जैसे जो सेटिन फिनिश है, ग्लॉस फिनिश है, बढ़िया लगते हैं। बट यार जो एसी वेंट्स हैं ये देखो कितने ही बेसिक लगते हैं यार, ये मतलब कि इंप्रूव इन्हें करना चाहिए। इधर ग्लॉस ब्लैक दो या फिर थोड़ा बहुत क्रोम वगैरह दो, ये तो भाई मैंडेटरी है। बस पूरी कार में ना मुझे एक रिवर्स कैमरा और ये बेकार लगता है, इसके सिवा भाई पूरी कार इतनी जबरदस्त लगती है ना। बाकी तो आप ना वीडियो में एंड तक बने रहो। एंड अगर आप लोग चैनल पे न्यू है यहाँ से वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को SUBSCRIBE कर देना, it will mean a lot to me. अभी कार में एक और दिक्कत है, उसकी हम बात करेंगे। बट यस, इधर आपको मिल जाता है automatic AC, dual zone AC वगैरह भाई नहीं मिलता है इसमें। एंड वेंटिलेटेड सीट्स के कंट्रोल आपको इधर मिल जाएंगे, ऑटो ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन इधर मिलता है, जैसे स्लाविया में आपको इधर की साइड मिलता है ना, इसमें इधर है। ये ज्यादा बढ़िया मुझे लगता है। इधर आपको वायरलेस चार्जर मिल जाते हैं, दो यूएसबी सी टाइप सॉकेट मिल जाते हैं, सिक्स स्पीड भाई ये मैनुअल है, सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक भी आती है, यानी कि टॉर्क कन्वर्टर मिल जाते हैं। एंड जो डीएसजी है वो तो आपको पता है सेवन स्पीड होता है। दो cup holder, manual hand brake, बारह वोल्ट का सॉकेट, आर्मरेस्ट है, ऐसी कुछ है स्पेस, नॉन एडजस्टेबल आर्मरेस्ट है, ग्लव बॉक्स का कुछ ऐसा स्पेस है। एंड यस, Infotainment Screen की बात करें, टेन इंचेस की ना इसमें आपको Infotainment Screen मिल जाती है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले इसमें वायरलेस मिल जाता है। बहुत ही फ्लुएंट स्क्रीन है, जो टच रिस्पॉन्स है भाई आप देख ही लो, बहुत ही बढ़िया है। इसमें भाई नाम नूम ना मतलब एंटर करना पड़ेगा तब जाके ना ये चलेगी। बट हाँ, ये मैंने पहले भी आपको दिखा रखी है, बढ़िया है। और मेजरली जो बंदे को चाहिए होता है ना एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो, वो सब आपको मिल जाता है। और कार की थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन भी बता देती है। बाकी यस, ऑटो डिमिंग आपको आई में मिल जाता है, कैबिन लाइट इसमें आपको एलईडी मिलती है, सनरूफ भी इसमें आपको मिल जाती है छोटी वाली। बाकी हाँ, Sunshades की बात करें, टिकट होल्डर है, इधर आपको मिरर मिल जाता है। एंड सनरूफ भी भाई इसके साथ साथ खुल चुकी है, देखें और पीछे जाती है, नहीं और पीछे नहीं जाती। फिलहाल इसे हम कर देते हैं बंद। शेड तो हमें भाई हाथ से ही, आई मीन मैनुअली ही आगे करना पड़ेगा। ये लो जी, हो चुका है ये भी बंद। एंड ये सीट्स की बात करें ना, टॉप वेरिएंट है इसलिए इसमें भाई लेदराइज्ड सीट कवर्स मिलते हैं जो कि बढ़िया है। जीटी में ना ऑल ब्लैक मिलते हैं एंड स्टिचिंग भाई रेड मिलती है। सो इस आगे से कार कुछ ऐसी है, मुझे तो भाई बढ़िया लगती है, जो बढ़िया नहीं लगता वो मैंने आपको बता दिया। बाकी इधर आप अपने कार्ड वगैरह रख सकते हैं। अब हम चलते हैं रियर में। रियर से मैं आपको बताता हूँ, मतलब कि ना इस चीज की कोई बात नहीं करता भाई, जो न्यू वरना है ना, रियर कंफर्ट ना उसका ज्यादा बढ़िया है। एंड ये ना प्रैक्टिकली भी ना एक्सपीरियंस कर सकते हैं शोरूम वगैरह में जब आप विजिट करेंगे, मतलब कि इसमें भी ना लेग रूम वगैरह आपको बढ़िया मिल जाता है, थाई सपोर्ट भी ठीक ठाक मिल जाता है। बट जो न्यू वरना का रिक्लाइन एंगल है ना यार, वो वर्टस से बेटर मुझे पर्सनली कहीं ना कहीं लगता ही है। मतलब कि अगर आपको ज्यादा कंफर्ट चाहिए ना तो आप न्यू वरना पर ही जाना। एक तो उसके सस्पेंशन कंफर्ट साइड पे हुंडई ने ना फोकस कर रखे हैं, और ऊपर से जो वर्टस के सस्पेंशन है वो आपको पता ही है भाई स्टिफ कितने हैं। भाई एक तो छपरी छपरी भी ना, मैं आपको यही कह रहा था, जो न्यू वरना के सस्पेंशन है ना वो कंफर्ट साइड में है, जिनका ड्रॉबैक रहता है हाई स्पीड पे ना इतनी स्टेबिलिटी नहीं रहती। वेयर एज जो इसके सस्पेंशन है वो थोड़े ना स्टिफ है, इनका जो ड्रॉबैक रहता है जो गड्ढे वगैरह वो ज्यादा आपको फील करते हैं, बट हाई स्पीड पे जो भाई इसकी स्टेबिलिटी है वरना भाई आसपास भी नहीं आती स्टेबिलिटी में। तो, तो ये सब चीजें ना माइंड में जरूर रखना अगर आप न्यू कार बाय कर रहे हैं एंड वरना एंड वर्टस में कंफ्यूज है। वर्टस स्लैश स्लाविया भी आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। बट एनीवे ये सब चीजें छोड़ते हैं। इधर आपको मिल जाते हैं एसी वेंट्स, दो यूएसबी सी टाइप सॉकेट, हम्प भाई छोटा है, तीन बंदे बैठ सकते हैं, मतलब कि दो बड़े एक बच्चा तो बैठ सकता है, हम्प की कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड जो प्लस पॉइंट है थ्री एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं with centre armrest with two cup holder. बाकी कैबिन लाइट की बात करें, एलईडी कैबिन लाइट आपको मिल जाती है। पीछे से डैशबोर्ड का कुछ ऐसा लुक है। भाई कार देखो कितनी बढ़िया लगती है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे देखो वीडब्ल्यू का लोगो क्या बढ़िया लग रहा है। एंड सेफ्टी फीचर्स की बात करें ना, इसमें आपको छह एयरबैग मिल जाते हैं, एबीएस विद ईबीडी मिल जाता है, ईएससी हिल होल्ड असिस्ट मिल जाता है। बट छह एयरबैग्स अभी स्टैंडर्ड नहीं है। बट ये सेफ्टी में भाई फोक्सवैगन का कोई तोड़ है नहीं, फाइव स्टार रेटेड कार्स इनकी मोस्टली रहती ही है। बाकी तो कमेंट सेक्शन ओपन है, आप अपने ओपिनियन जरूर दें अठारह उन्नीस लाख खर्च के, क्योंकि वो है ना ऑन रोड तो स्टेट टू स्टेट वेरी करता ही है। बाकी तो हाँ जीटी के लिए भाई पच्चीस लाख तक भी आप क्या खर्चोगे, और आज के टाइम में भी क्या सेडान कार प्रेफर करोगे, जबकि ज्यादातर लोग एसयूवीज पर जा रहे हैं। बट बातें ना वही आ जाती हैं, एक बार जिसने सेडान चला ली ना, मतलब कि परफेक्ट सेडान चला ली, तो बंदा ना बिल्कुल ही सेडान लवर बन ही जाता है। बट वो भी बातें आ जाती हैं कि भाई हमारे इंडिया में रोड्स वगैरह की कंडीशन बहुत ही खराब है, ऐसे ऐसे बंदे वही खराब कर देते हैं अपनी स्कूटी चला चला के। बट ठीक है, एनीवे ये सब चीजें हम छोड़ते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को ना यहाँ से लाइक कर देना, चैनल को यहाँ से SUBSCRIBE कर देना। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.